Welcome guys, मेरा नाम तस्कीर है। इस वीडियो के अंदर मैं देखने वाला हूँ Ihsanullah यानी कि multan Sultan के एक बॉलर, फास्ट बॉलर। मैंने उनको पिछले मैच में जब पहला मैच हुआ था तो उसमें देखा था यार, अच्छी बॉलिंग कर रहे थे, लेकिन उनका कुछ स्टाइल है सेलिब्रेशन का, लाइक इस तरह से, पता नहीं वो तीर छोड़ते हैं क्या छोड़ते हैं आसमान की तरफ, आ, अलग ही उनका कुछ अजीब सा सेलिब्रेशन है। तो उससे रिलेटेड देखेंगे कल के मैच में उन्होंने क्वेटा के खिलाफ पांच विकेट ले लिए भाई बंदे ने। नाम ऐसे उछल रहा है सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, let's start the video now.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आज पाकिस्तान में एक ऐसा कारनामा हुआ है कि आप इमेजिन कर लेंगे कि दुनिया के जितने बड़े क्रिकेटर्स हैं, चाहे वो विराट कोहली हो, इंडियन क्रिकेटर्स हो, या स्पेशली याद रखिएगा जो इंडिया के शायकीन हैं या क्रिकेटर्स हैं, उनको पाकिस्तान की पीएसएल यानी पीएसएल लीग बहुत ज़्यादा पसंद है। और जितने क्रिकेटर्स हैं वो कहते हैं क्वालिटी ऑफ क्रिकेट जो यहाँ पर मिलती है वो आईपीएल के अंदर ही।
हम्म
आईपीएल की एक हाइप है लेकिन क्वालिटी ऑफ क्रिकेट नहीं है। लेकिन इस सूरत हाल में अब जो मामला सामने आया है वो है पाकिस्तान का एक स्टार ऐसा पैदा हुआ है जो डेढ़ सौ रुपया दिहाड़ी ना कमा सके, लेकिन डेढ़ सौ किलोमीटर रफ्तार से गेंद फेंकता है।
हाँ, बॉल फेंक सकता है एक और बॉलर
और इस वक्त शायद ही कोई इंडिया का लवर हो जिसको ये ना पता चल गया हो कि पाकिस्तान में एक स्टार पैदा हुआ है जो बीस साल का है, जो शोएब अख्तर का रेप्लिका है, शायद उससे भी बेहतर बनेगा जाकर, जिसने सिर्फ पंद्रह गेंदों के अंदर पंद्रह गेंदों में तीन रन दिए और पांच विकेट्स लिए, और उसके बाद ओवरऑल चार ओवर्स में बारह रन देकर वो पांच विकेट्स तक रहा।
डेढ़ सौ प्लस चल गया है भाई, हमें भी चल गया। हम्म पंद्रह बॉलों में
यानी पहली पंद्रह गेंदों में इस लड़के ने उन खिलाड़ियों को आउट किया है जो पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी समझे जाते हैं, और उनमें उमर अकमल भी शामिल है जिसका इतना बड़ा एज लग गया था लेकिन वो गया नहीं।
कमाल। हम्म
आप अंदाज़ा कीजिए कि इस वक्त पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया में धूम मचाने वाला Ihsanullah बीस साल का, जो शायद डेढ़ सौ रुपया नहीं कमा सकता खैबर एजेंसी से जिसका ताल्लुक है, उसने पांच विकेट्स लेकर दुनिया को बताया कि टैलेंट असल में क्या होता है। और अब उस पर शायद कुदरत इतनी मेहरबानी करेगी कि आप ये देखें कि बाबर आजम ने जब उसको कैंप में देखा तो तब से उस बंदे की नज़र है इस पर कि अगर ये परफॉर्मेंस देता, क्योंकि डोमेस्टिक में भी इसकी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। आज आप देखिए ज़रा इस बंदे ने जिस तरह गेंद की है, यानी आप देख लें इफ्तिखार वो जी बहुत बड़ा प्लेयर है, उसे खेला नहीं जा रहा।
टीम में आ सकता है बंदा। हम्म चचा
सरफराज की हालत ये है जो धोनी से बड़ा क्रिकेटर है अपने आप में, वो शायद वो समझता हो या पाकिस्तान का क्रिकेट बोर्ड उसको समझता हो, इसीलिए तो आठ साल हो गए हैं अभी तक उस शख्स ने क्वेटा ग्लैडिएटर्स की कप्तानी नहीं छोड़कर किसी यंगस्टर को चांस नहीं दिया। इतना इनसिक्योर है कि मैं कहीं आउट ही ना हो जाऊं।
किसी से गेंद नहीं खेलेगी, वो आउट हो गया, सारे प्लेयर्स आउट होते जा रहे हैं और किसी को समझ नहीं आ रही कि इसको खेलना कैसे है। यानी आप अंदाजा कर लीजिए कोई उल्टी शॉट मारा है, आप उसके जरा नंबर्स देखें, एक रन सिर्फ पूरे चार ओवर्स में इतनी तगड़ी बैटिंग के सामने उसने बॉलिंग की है और सिर्फ एक चौका उसको बड़ा है। और आप अंदाजा कर लें ये इतना अपने आप में एक बड़ा स्टार है कि आप सोच भी नहीं सकते कि शाहीन, नसीम शाह, उसके बाद हारिस रऊफ, फिर उसके बाद हुसनैन है हमारे पास, और अब ये शख्स।
एक चौका पड़ा है, बॉलिंग तो अच्छी है, अग्रेसिव,
लोग आमिर को कह रहे थे, जो आमिर ने बदतमीजी की बाबर के साथ, वो सारी दुनिया ने देखा कि शोएब मलिक को आकर कहना पड़ा कि इज्जत का जो रिश्ता वो ख़त्म नहीं होना चाहिए।
कामयाब बॉलर,
आप अंदाज़ा कीजिए कि जिस शख्स का पीक का टाइम ख़त्म हो गया है, बाबर के बारे में उसने कहा कि ये ऐसे ही है जिस तरह टेल एंडर्स है, मैं उसको मतलब ज़्यादा अहमियत नहीं देता, और जिस तरह उसने बॉल फेंकने की कोशिश की बाबर की जानिब, जो ड्राइव कल बाबर ने मारी है, तो ये आमिर का कैरियर ख़त्म कर दिया है। आमिर का कैरियर वैसे ही ख़त्म हो गया तो उसका पीक टाइम ख़त्म है।
अग्रेस दिखाया, अग्रेशन।
और वैसे भी सूरत हाल ये है कि उसको अनकरीब कराची किंग्स वालों ने भी नहीं रखना।
हम्म नहीं करना चाहिए था
ये वही लड़का है जिसको लाने के लिए आप हम सब ने इतनी मेहनत की, और अगर उसने क्या हालत की कि अपने ही स्टार्स को ये डिग्रेड कर रहे हैं कि उस लॉबी का हिस्सा है जो बाबर आजम को गिराना चाहते हैं, लेकिन अगर अल्लाह बाबर आजम को उठाना चाह रहा है तो ये सारे कैसे गिरा सकते हैं।
यार, गलत किया, बहुत गलत किया।
अब बाबर आजम की कोशिश थी कि Ihsanullah को मैं पूरे पी एस एल में वॉच करूं, और अगर ये अच्छा साबित होता तो मैं आगे इसको टी ट्वेंटी में लेकर जाऊं, फिर आगे इसको वनडे के अंदर लेकर जाऊं, क्योंकि इंडिया में वर्ल्ड कप हो रहा है।
बिल्कुल
अब अंदाज़ा कीजिए उस शख्स की जो बॉलिंग है, यानी नॉर्मल उसकी गेंद है एक सौ चौवालीस, एक सौ तैंतालीस, एक सौ पचास तक उसने जाकर हिट किया, और शायद ही कोई इंडिया का इस वक्त मीडिया स्पोर्ट्स का होगा जिसकी नज़र ना हो, कोई शायद इंडिया का बड़ा क्रिकेटर होगा जिसके मोबाइल में इस वक्त इस लड़के की वीडियो ना हो जिसने इतनी रफ्तार से गेंद की है कि आपको पता चल गया है कि असल में खिलाड़ी होता कौन है, उभरते हुए लोग कौन है।
स्पीड है भाई बंदे की।
और हमारी आज भी नज़र है कि वो चले हुए कारतूस, वो वहाब रियाज को देखें, वो आमिर को देखें, वो पुराने, आपको नए टैलेंट की ज़रूरत है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये लड़का अभी सिर्फ बीस साल का है। देखिए एज को आप छोड़े, लेकिन सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे खैबर पख्तूनख्वा के सूबे ने जो क्रिकेटर्स पिछले काफ़ी अरसे से ख़ास तौर पर बॉलिंग के बारे में जो पैदा किए हैं, यानी आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते।
हम्म
आप शाहीन अफरीदी को देखें कि वो इतना अच्छा क्रिकेटर है और दुनिया के जो फाइनेस्ट क्रिकेटर्स में शुमार है, जिनको अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी है, शाहिद अफरीदी, जिनके बारे में युवराज सिंह ने यह बात की थी, उसने कहा था कि अगर छः छक्के शाहिद अफरीदी ने मारे होते, जो इज्जत उसको नसीब होती वो मुझे नहीं मिल पाई।
बेहतरीन बॉलर।
उसे कहा मैंने मारे, लेकिन जो शाहिद अफरीदी करता उसका लेवल ही और होता, उसका दामाद है, लेकिन आपने कभी ज़िंदगी में नहीं देखा होगा कि कोई तकब्बुर या कुछ।
हम्म
यही हाल है बाबर का।
इतना माफिया सारा उसके खिलाफ है, लेकिन वो कोशिश कर रहा है कि यार मैं टैलेंट को ऊपर लेकर आऊँ। उसे बिल्कुल कोशिश की हुई है कि यार मैंने इन लोगों से उलझना नहीं है, क्योंकि उसने एक चीज़ Virat से सीख लिया।
Silent, calm and cool captain.
देखिए ये सारे जो एग्रेशन दिखाते हैं या आमिर या फलाना, क्या सूरत हाल है कि अब Ihsanullah जैसा जब खिलाड़ी आया, आपका एग्रेशन कहाँ सूट करता है, उसका एक नया स्टाइल है, ये एग्रेशन कैसे सूट करता है।
Aggression दिखाओ। हाँ।
विराट कोहली का बहुत एग्रेशन था, बड़ी कंप्लेन की। रवि शास्त्री जब कोच था तो उसने कहा कि विराट कोहली जैसे जो प्लेयर्स होते हैं इनका एग्रेशन सूट करता है क्योंकि वो आपको परफॉर्मेंस दे रहा है। उसे कहा था कि अनुष्का शर्मा को लेकर आना, लेकर आओ, गर्लफ्रेंड है।
हम्म
उसने कहा मैं इसकी हर रिक्वायरमेंट पूरी करूंगा जब तक ये मुझे परफॉर्मेंस करके देगा। जब तीन साल उसका सवाल आया, जहान भर ने तनकीद की, उसने मीडिया पर जाकर बात नहीं की सिवाय इक्का दुक्का। बाबर ने ये चीज सीखी है कि विराट कोहली ने उसको सिखाई है ये चीज कि आपको मीडिया को जवाब देना है तो अपने बल्ले से जवाब देना, अपनी परफॉर्मेंस से। और ये सूरत हाल है कि सारा माफिया इस वक्त बाबर के खिलाफ है।
बिल्कुल,
कोई इमाद को कप्तान बना रहा है, वो एक गंदा सा जर्नलिस्ट बैठकर सारा टाइम कराची की सुबायत फैलाने की कोशिश करता है, जी हमारे सरफराज के साथ ये हो गया। भाई सरफराज भी हमारा है, जब वो कप्तानी अच्छी कर रहा था सबने किया, आज सैंतीस अठतीस साल की एज में उसको हैंड ओवर कर देनी चाहिए कप्तानी सबको, और आगे चले और यंगस्टर को चांस दे। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल ये है कि वो माफिया सारा, वो जी हमारे साथ ज्यादती, वो फलाना ये वो। अब आज देखिए कि ऐसे ऐसे आपके पास प्लेयर्स आ रहे हैं कि रियल लाइफ के अंदर उन बेचारों का असल टैलेंट क्रिकेट था कि शायद सौ रुपया भी ना कमा पाते डे में, तीन सौ भी ना कमा पाते, लेकिन आज वो उभरते हुए स्टार्स। और इंडिया के अंदर एक बात समझ नहीं उनको आ रही कि यार ये कहाँ से आप लेकर आते हो और डेढ़ सौ किलोमीटर रफ्तार गेंद करने वाला बंदा लाते कहाँ से हो। वो प्लेयर जिसको ना सरफराज खेल पा रहा है, ना उमर अकमल खेल पा रहा है, ना उसको इफ्तिखार खेल पा रहा है, ना कोई और खेल पा रहा है, कोई शॉट मारने की कोशिश करता है मिस हो रहा है, उसकी लेंथ इतनी जबरदस्त है।
पाकिस्तान की मिट्टी में है भाई स्पीड।
आप सोचिए अगर पंद्रह गेंदों में अगर पांच विकेट कोई लेता है तीन रन देकर, इसका मतलब है कि हर तीन तीसरी गेंद के ऊपर वो विकेट ले रहा है। आपको ऐसा बॉलर कहां से मिलेगा? तो ये अल्लाह पाक ने आपको जो नेमतें दी हैं हमें इसका फायदा उठाना चाहिए। नया टैलेंट लेकर आए जिनके अंदर भूख है, जिन्होंने आज चले हुए कारतूसों को छोड़ दिया, दुनिया छोड़कर चली गई। हमेशा आप आने वाली जनरेशन के लिए स्पेस खाली करते ताकि आपकी इज्जत बहाल रहती है।
हम्म
अब यहाँ पर जो सूरत हाल है, आप देखिए कि बाबर आजम जैसे प्लेयर्स आपको ढूंढने हैं। जब आप बाबर आजम को ही क्रिटिसाइज करेंगे, उसने हमेशा ठान लिया एक बात कि उसने मीडिया को जवाब नहीं देना और उसने अपनी परफॉर्मेंस से जवाब देना।
सही बात है।
और फैंस उसके आप देख लें, अल्लाह का शुक्र है कितनी बेहतरीन परफॉर्मेंस है हर जगह पर। तो इस सूरत हाल में आमिर जैसों का जो एग्रेशन है या जो उनकी नफरत है वो आप ख़त्म कर दें। ये आने वाले वक्त के अंदर आपको रियलाइज़ होगा कि पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, क्योंकि वहाँ पर ज़रा आज भी शोएब अख्तर जैसे जो लोग हैं वो पाए जाते हैं, यानी आज भी आपको नज़र आता है कि परफॉर्मेंस है, पंजाब के अंदर भी आपको मिलता है, सिंध में भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ऐसा टैलेंट मिलता है हर जगह से। वहाँ से स्पिनर अबरार मिला हुआ है, यहाँ से हमें हारिस रऊफ मिला हुआ है, वहाँ से हमें ज़बरदस्त पेसर्स मिले हुए हैं। तो क्या कमाल कम्बिनेशन, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये लोग आगे जाएंगे।
बहुत ही ज़बरदस्त। आप इनको दूसरा शोएब अख्तर तो अभी फ़िलहाल नहीं कह सकते, लेकिन हाँ एक सौ चालीस से ऊपर एक सौ पचास के आसपास स्पीड डालने वाला एक और बंदा हाईलाइट हुआ है पाकिस्तान में। जैसे कि बोल रहा था कि पाकिस्तान की मिट्टी में स्पीड है भाई, भाई किस्मत मेहरबान हो गई है Ihsanullah पे। इन्हें पहले भी देखा होगा इन्होंने, लेकिन हम मैंने पहली बार देखा है। एक तो स्पीड है इनके पास, लाइन लेंथ है, ऊपर से बड़े खिलाड़ियों को आउट किया है, तो ये तीन चीज़ें इनके फेवर में हुई हैं। बड़े बड़े खिलाड़ियों को टपकाया है इन्होंने <laughs> और ये मकाम हासिल कर लिया। क्या कहते हो इस नए उभरते हुए सितारे के बारे में, कहाँ तक जाएगा ये आपकी हिसाब से, वो ज़रूर बताना। multan sultan को आ, एक बहुत बड़ा पार्ट रहा है इनका जिताने में, उन्होंने विकेट गिराए हैं इसलिए स्कोर कम रहा था, स्कोर कम रहा था इसलिए वो बना पाए, और सब चीज़ें मतलब एक हिस्सा है इनका multan sultan की जीत में। Bye bye, signing off.